जय हिंद दोस्तों, मैं आयुष सिंह आपको अपने YouTube channel inter dog club में स्वागत करता हूँ। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम डॉग के chock chain के बारे में बात करेंगे। आप लोग में से कई पेट पेरेंट्स अपने dogs में chock chain यूज़ करते होंगे, तो आज हम इसी के बारे में बात करेंगे क्या हमें डॉग में chock chain यूज़ करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, या अगर हम करते हैं तो उसे किस तरह से यूज़ करना चाहिए। और मैं इस वीडियो के लास्ट में कुछ ऐसे प्रोडक्ट बताऊंगा जो कि आप डॉग के chock chain की जगह पे यूज़ कर सकते हो। तो सबसे पहले बात करते हैं कि क्या हमें डॉग में chock chain यूज़ करना चाहिए या नहीं। तो सबसे पहले बता दूं कि डॉग का जो chock chain है वो उसे अट्रैक्टिव शो करने के लिए बनाया गया था, उसे कभी डॉग को कंट्रोल के करने के लिए बनाया गया नहीं था। लेकिन कई सारे ऐसे पेट पेट लवर हैं या ऐसे ब्रीडर्स हैं जो कि एग्रेसिव डॉग को कंट्रोल करने के काम में chock chain को अक्सर लाते रहे हैं। उससे क्या होता है कि सही गाइडलाइन ना होने के कारण कई पेट पेरेंट ऐसा करते हैं कि वो अपने डॉग में कंटिन्यू कॉलर के जगह पे chock chain का यूज़ करते हैं, जिससे कि उनके डॉग के गले में कंटिन्यू प्रेशर पड़ने के कारण कई बार तो ऐसा देखा गया कि डॉग के गले में ट्यूमर हो जाता है, जिससे मैंने पर्सनली मैंने कई dogs की डेथ होते देखी है। इसलिए प्लीज़ chock chain का यूज़ ना करें। अगर आप करते हो तो उसे एक स्पेसिफिक टाइम के लिए करें। हो सकता है कभी डॉग के यंग एज में कभी डॉग एग्रेसिव हो जाता है तो उस समय आप उसे यूज़ करके अपने डॉग को कंट्रोल में ला सकते हैं। बस उससे ज़्यादा मेरे हिसाब से chock chain का कोई यूज़ नहीं है। उसके जगह पे आप उसे और कई सारे प्रोडक्ट हैं उसे यूज़ कर सकते हो, लेकिन chock chain का यूज़ ना करें। उसका साइड इफ़ेक्ट हमेशा देखा गया है। कई बार तो ऐसा होता है कि कंटिन्यू गले में वोकल कॉर्ड में प्रेशर पड़ने के कारण डॉग का वॉइस भी चेंज हो जाता है। कई आप रॉटवीलर या पिटबुल का पिटबुल के आवाज़ में चेंजिंग देखते होगे, वो मेन रीज़न है chock chain का, क्योंकि अक्सर ये ट्रेंड चलता आया है कि पेट पिटबुल, अमेरिकन बुली, ये सब डॉग में chock chain लगाना कंपलसरी है। तो कंपलसरी है क्योंकि वो मस्कुलर ब्रीड है और उन्हें अट्रैक्टिव शो करने के लिए chock chain लगाया जाता है ताकि उनके गले में एक चेन रहे, जैसे इंसानों के गले में होता है तो अट्रैक्टिव दिखते हैं, वैसे ही उन्हें अट्रैक्टिव दिखाने के लिए वो chock chain बनाया गया था। सो प्लीज़ उसे यूज़ ना करें, क्योंकि हो, हो सकता है कभी इस कंडीशन में कि आपका डॉग किसी पे अटैक करने की कोशिश करे या खेलने के मूड में हो, उस समय अगर बाय सडन हो अगर वो chock chain का एक रिंग पीछे खींच जाता है तो उस समय आपका डॉग सडन डेथ में जा सकता है, आपका डॉग उस समय तुरंत मर सकता है। तो प्लीज़ इस बात का ध्यान रखें। और दूसरा बात है कि डॉग में chock chain कैसे यूज़ करें। तो कई लोग कर, क्या करते हैं कि डॉग में जो chock chain का अब जितने लोग यूज़ करते हो, अभी तो मेरे पास है नहीं, कोशिश करूँगा कि अगले वीडियो में मैं जो भी वीडियो बनाऊँ उस, उससे रिलेटेड गैजेट पास में रखूँ। तो एक chock chain में नीचे का हिस्सा रहता है, उसमें कई लोग अपना लीज लगाते हैं। उससे क्या होता है कि जब आप डॉग आपका खींचता है तो chock chain धीरे धीरे छोटा होते रहता है, जिसके कारण उनके गले में प्रेशर पड़ता है। अब प्लीज़ डायरेक्ट अगर chock chain यूज़ भी कर रहे हो तो आप डायरेक्ट उस रिंग में लगाओ, ना कि उसके लेफ्ट पार्ट में। डायरेक्ट रिंग में लगाओगे तो डॉग के डायरेक्ट पूरे पूरे नेक में प्रेशर पड़ेगा, ना कि एक पॉइंट में।
और अगर आप चोक चेन की जगह कहीं कुछ दूसरा चीज़ यूज़ करना चाहते हो तब उसके जगह पे आप चेस्ट बेल्ट यूज़ करो। चेस्ट बेल्ट रियली में एक बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट है जो कि आपके पेट को भी एक अच्छा मस्कुलर लुक देगा, आपको भी कंफर्टेबल फील कराएगा और आपके पेट को भी कंफर्टेबल फील कराएगा। सो प्लीज़ अगर मेरा वीडियो ये इन्फॉर्मेटिव लगे और आपको पसंद आए तो इसे सब्सक्राइब करें, शेयर करें और लाइक करें और इसी तरह की वीडियोस को आगे देखने के लिए मैं नोटिफिकेशन बेल ऑन करें।